Hello everyone, chef choti bahu channel में स्वागत करते हैं। आज बनाएंगे हलवाई जैसी क्रिस्पी करारी जूसी रसीली Jalebi की recipe, साथ ही साथ इसके बहुत ही डिलीशियस एकदम गाढ़ी गाढ़ी लच्छेदार rabdi की recipe बनाकर तैयार करेंगे, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए इस recipe को बनाकर तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर हमने एक चौथाई कप छान कर मैदा ली है। मैदा को हमने बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें बढ़िया सा कलर लाने के लिए थोड़ा सा येलो फूड कलर ऐड करेंगे। आप इसकी जगह पर दो चुटकी बराबर हल्दी भी डाल सकते हैं अगर आपके पास फूड कलर ना हो। अब हमें थोड़ा सा यहाँ पर पानी लेना है। जितना हमने इसमें मैदा डाली है उतना ही इसमें हमें अभी पानी डालना है। देखिए अभी काफ़ी थिक लग रहा है, थोड़ा सा इसमें और पानी ऐड कर देंगे। इसका हमें अभी घोल बहुत ही ज़्यादा पतला नहीं रखना है, क्योंकि इसे फर्मेंट होने के लिए हमें ओवरनाइट छोड़ देना है। देखिए हमने अच्छे से इसे फेंट लिया है। अब बैटर को हमें ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है।
बैटर को ओवरनाइट रखने के बाद में
देखिए अच्छे से फर्मेंट हो चुका है, इसमें बबल्स आप देख रहे हैं, बहुत ही अच्छे से ये इसमें खमीर उठ चुका है। तो हमारा बैटर परफेक्ट बन चुका है। अब इसमें जितना हमने मैदा पहले डाला था उससे आधा इसमें हमें और ऐड करना है। अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि अभी घोल हमारा बहुत ही पतला है तो हमें इतना पतला नहीं रखना है। देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, इसे हमें बहुत पतला नहीं रखना है। अब इसकी चाशनी बना लेंगे। इसके लिए इसमें दो कप हमने यहाँ पर शुगर ली है। उसी कप से नाप कर यहाँ दो कप इसमें पानी हमें डालना है, क्योंकि चाशनी हमें कोई इसकी थिक नहीं रखनी है, बहुत ही पतली इसकी चाशनी बनानी है, जिससे कि इसमें जो Jalebi बनाए उसमें ज़्यादा अच्छे से शुगर सिरप ऑब्जर्व हो। देखिए चाशनी हमारी अच्छे से पक चुकी है, बिल्कुल हाथों में हल्की सी चिपक रही है। तो ऐसी ही हमें चाशनी बनानी है, यहाँ कोई तार वाली हमें चाशनी नहीं रखनी है। इसकी कोई तार वाली चाशनी नहीं बनती, बस हाथों में हल्की सी चिपचिपी सी रहे, बस ऐसी ही चाशनी बनाकर तैयार करनी है। चलिए rabdi बना लेते हैं। rabdi बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक लीटर दूध लिया है। दूध को हमने एक कढ़ाई में डाल दिया है। यहाँ हमने आयरन की कढ़ाई ली है। मीठे में दूध का जो भी डेजर्ट बनाते हैं वो हमें आयरन की कढ़ाई में ही बनाना चाहिए, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा एकदम सोंधापन आता है। यहाँ देखिए दूध अच्छे से बॉईल होने लगा है। अब जो ऊपर की मलाई है उसे हमें इस तरह से निकाल लेना है, जिससे कि जब बाद में मलाई ठंडी हो जाएगी तब इसमें हमें ऐड करना है। इस तरह से rabdi एकदम लच्छेदार बनकर तैयार होगी, बहुत ही कम मेहनत में। तो rabdi देखिए जलने के बाद में दूध काफ़ी कम रह गया है। अब यहाँ मिठास के लिए हमने दो बड़ा चम्मच इसमें शुगर ऐड कर देनी है। यहाँ हमें ज़्यादा इसमें चीनी नहीं डालनी है, क्योंकि हम इसे Jalebi के साथ में सर्व करेंगे तो ज़्यादा मीठी हमें rabdi नहीं रखनी है। थोड़ा सा इलायची पाउडर इसमें डालकर अच्छे से rabdi को हमें मिक्स करते हुए इसे पका लेना है। देखिए rabdi हमारी काफ़ी थिक हो चुकी है, तो इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। rabdi हमारी बनकर तैयार हो चुकी है।
ये देखिए हमने रबड़ी को अच्छे से ठंडा कर लिया है। अब यहाँ पर जो हमने इसकी मलाई ऊपर से निकाल कर ली थी वो इसमें डाल देंगे, जिससे कि इसमें काफ़ी बढ़िया से लच्छे बनकर तैयार हों। अब जो दूध को बॉईल करने के बाद में मलाई बनती है वो हमने हाफ कप ली है यहाँ पर, वो इसमें डाल देंगे। इससे क्या होगा, रबड़ी में एकदम क्रीमीनेस आएगा और बहुत ही एकदम गाढ़ी गाढ़ी रबड़ी बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर देखिए हमने हाफ कप इसमें मलाई और ऐड कर दी है। देखिए रबड़ी कितनी ज़्यादा थिक लगने लगी है, बहुत ही अच्छी सी रबड़ी बनकर तैयार हुई है। तो इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड में। अब यहाँ Jalebi को बनाने के लिए हमने एक छोटा सा पैकेट लिया है दूध वाला, उसमें छोटा सा हमने कट लगा दिया है Jalebi बनाने के लिए। जैसी भी आप मोटी पतली Jalebi रखना चाहें उस हिसाब से इसमें कट लगाएं। अब जो हमने घोल बना कर लिया है Jalebi के लिए वो इसमें सारा निकाल लिया है हमने। तो चलिए ऑयल को हमने गर्म करके लिया है, तो Jalebi बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए हमने ऑयल को काफ़ी अच्छे से गर्म करके लिया है एकदम हाई फ्लेम पर। तो Jalebi को हमें जल्दी जल्दी से इसमें डालना है, क्योंकि हाई फ्लेम पर एकदम ऊपर से तैर कर आ जाती है Jalebi. जब अच्छे से तेल हमारा गर्म होगा तभी इसमें हमें Jalebi को डालना है। अगर ठंडा तेल होगा तो उसमें Jalebi हमारी बैठ जाएगी और चपटी बनेगी, बिल्कुल भी नहीं फूलेगी। तो सारी Jalebi को हमें इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेना है। देखिए सारी Jalebi को हमें एक एक करके ऐसे ही फ्राई कर लेना है। Jalebi अच्छे से सिक चुकी हैं तो इन्हें निकाल कर बाहर कर लेंगे, चाशनी में डिप कर लेंगे। यहाँ पर देखिए चाशनी को हमने एक बॉल में निकाल लिया है। अब इस तरह से Jalebi को डिप करती हुई दो मिनट तक रखना है, उसके बाद में हमें निकाल लेना है Jalebi को। देखिए सारी Jalebi को हमने बनाकर तैयार कर लिया है। बहुत ही क्रिस्पी Jalebi बनकर तैयार हुई, एकदम जूसी रसीली। अब जो हमने rabdi बनाकर ली है, चाहे तो इसे ऐसे ही डिप करके आप सर्व कर सकते हैं या इसके ऊपर से rabdi को पोर कर सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस इस तरह से rabdi के साथ में Jalebi लगती हैं। आपको ये Jalebi कैसी लगी? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching my video.